गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में गुप्तकाल के प्रसिद्ध मंदिरों के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा, गुप्तकाल के जो मंदिर हैं उनकी विशेषताओं के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं और गुप्तकाल की कला, स्थापत्य कला के बारे में और गुप्तकाल के शासकों के बारे में हम अच्छे से वीडियो में पढ़ चुके हैं पहले। तो आप हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप परीक्षा की तैयारी अच्छे से कर सकें। तो चलिए पढ़ते हैं गुप्त काल के प्रसिद्ध मंदिर। गुप्तयुगीन वास्तुकला के सर्वोत्तम उदाहरण मंदिर हैं। वस्तुतः मंदिर के अवशेष हमें इसी काल से मिलने लगते हैं। गुप्तकालीन प्रमुख मंदिर निम्नलिखित हैं, देखिएगा कौन कौन से मंदिर। सांची का मंदिर, सॉरी, सांची का मंदिर। सांची भारत के मध्य प्रदेश राज्य के रायसेन जिले में बेतवा नदी के तट पर स्थित एक छोटा सा गांव है। यहाँ कई बौद्ध स्मारक हैं जो तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व से बारहवीं शताब्दी के बीच के काल के हैं। सांची के महास्तूप के दक्षिण पूर्व की ओर बने इस मंदिर को मंदिर संख्या सत्रह कहा जाता है। यह गुप्तकाल का प्रारंभिक मंदिर है जिसका आकार छोटा है, छत सपाट है, गर्भगृह चौकोर है तथा इसके सामने छोटा स्तंभ युक्त मंडप बना हुआ है। स्तंभों पर घंटाकृति तथा शीर्ष बने हुए हैं। मंदिर नंबर सत्रह को गुप्तकाल के रूप में जाना जाता है और दक्षिण में महान स्तूप की ओर स्थित है। सांची में लगभग चार शताब्दियों से निर्मित एक छोटा मंदिर है ये और सादगी और भव्यता का उत्कृष्ट उदाहरण है। ठीक है। अभ्यारण्य आंगन की पत्थर की चिनाई के साथ कवर किया गया है जो बहुत महीन और साफ है और गर्भगृह की छत की ऊंचाई पोर्टिको या हॉल की छत से थोड़ी अधिक है। इस प्रावधान के माध्यम से वर्षा जल के निक, की निकासी और नींव का एक सुरक्षा उपाय है। चार खंभे अधिक कॉम्पैक्ट और अच्छी तरह से नक्काशीदार हैं। यह मंदिर वास्तव में उत्कृष्ट काल का है और अनुग्रह, एकता, समरूपता और महिमा द्वारा चिन्हित है। बहुत ही सरल संरचना और नक्काशी और सजावटी काम सिर्फ छत और बीम के जोड़ों पर है। एक उल्टे कमल को ऊर्ध्वाधर खंभे में रखा गया है। मुख्य और छोटे शेरों को, को पीछे की ओर बिठाया जाता है और छत और स्तंभ के बीच एक समर्थन बनाता है। पूरी संरचना सरल है जिसमें कोई कठिनाई नहीं है, जबकि एक पुरातात्विक व्यक्ति ने समझाया कि डिजाइन सरल है, लेकिन ये पता लगने के लिए कि रूपरेखा बहुत जटिल है।
यह मंदिर प्रारंभिक बौद्ध मंदिर है और गुप्तकालीन काल का है। तो सांची का मंदिर है, ये प्रारंभिक बौद्ध मंदिर है और गुप्त काल का है। अब आयताकार गर्भगृह में कोई छवि नहीं है। सांची को एक धार्मिक और स्थापत्य विरासत भी माना जाता है। यह सिर्फ महान स्तूप के करीब स्थित है और अन्य ऐतिहासिक खंडहर आसपास के क्षेत्र में हैं। गुप्त मंदिर पाँचवीं शताब्दी ईस्वी में यह बनाया गया। वास्तव में यह भारतीय वास्तुकला के शुरुआती नमूनों में से एक है। गुप्त मंदिर प्राचीन भारत की परंपराओं का साक्षी है। यह एक विशाल परिसर में स्थित है, इस जिसमें एक मुकुट सेल्फ, मध्यवर्ती सेल्फ और निचला सेल्फ है। मंदिर मध्यवर्ती स्तर में स्थित है। मंदिर की संरचना में एक ढंका हुआ कंपार्टमेंट और साथ ही एक स्तंभ है जो प्रवेश द्वार पर फैला हुआ है। ये तो था आपका सांची मंदिर, सांची का मंदिर। अब देखते हैं अपन तिगवा का विष्णु मंदिर। तो कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं कि यह मंदिर कौन से काल से संबंधित है, तो आपको वीडियो को ध्यान से देखना है। तो चलिए देखते हैं तिगवा का विष्णु मंदिर। तिगवा मध्य प्रदेश के कटनी जिले का एक गांव है, जहां एक प्राचीन पुरातात्विक स्थल है जिसमें कई हिंदू मंदिरों के भग्नावशेष विद्यमान हैं। गुप्तकाल के प्रमुख मंदिरों में तिगवा का विष्णु मंदिर एक प्रसिद्ध मंदिर है। इसके गर्भगृह का व्यास लगभग आठ फुट है, जिसके सामने चार स्तंभों पर टिका हुआ है। लगभग सात फुट का एक छोटा मंडप बना हुआ है। स्तंभों के ऊपर कलश तथा कलशों के ऊपर सिंह की मूर्तियां बनाई गई हैं। प्रवेश द्वार के पार्श्वों पर गंगा तथा यमुना की आकृतियां उनके वाहनों के साथ उत्कीर्ण मिलती हैं। अब देखिएगा, पढ़ते हैं एरण का विष्णु मंदिर। तो हमने पढ़ा सांची का मंदिर, सांची का मंदिर और तिगवा का विष्णु मंदिर, और अब पढ़ते हैं एरण का विष्णु मंदिर। ठीक है, तो एरण प्रदेश के बारे में हम हमने आपको पहले वाले वीडियोज़ में अच्छे से बताया था, वहाँ पे आप एरण के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो एरण का विष्णु मंदिर मध्य प्रदेश के सागर जिले में एरण नामक स्थान पर गुप्तकाल में विष्णु का एक मंदिर बना था, जो अब ध्वस्त हो चुका है। मंदिर के गर्भगृह का द्वार तथा उसके सामने खड़े दो स्तंभ आज अवशिष्ट हैं। एरण से प्राप्त ध्वंसावशेषों में गुप्तकाल के भगवान विष्णु का मंदिर तथा उसके दोनों तरफ वराह तथा नरसिंह का मंदिर प्रमुख हैं। वराह की इतनी बड़ी प्रतिमा भारत में कहीं नहीं है। इसके मुख, पेट, पैर आदि समस्त अंगों में देव प्रतिमाएं उत्कीर्ण की गई हैं। विष्णु मंदिर के सामने सैंतालीस फुट ऊंचा गरुड़ ध्वज खड़ा है। इन अवशेषों के समीप अनेकों अभिलेख भग्न शिलापटों के रूप में पड़े हैं। ठीक है, अब देखिएगा, पढ़ते हैं अपन नचना कुठार का पार्वती मंदिर। तो मध्य प्रदेश के पन्ना जिले में अजयगढ़ के समीप नचना कुठार नामक स्थान पर यह मंदिर प्राप्त होता है। इसका निर्माण वर्गाकार चबूतरे पर किया गया है। गर्भगृह आठ फुट चौड़ा है, जिसके चारों ओर ढका हुआ बरामदा है। इस मंदिर का एक प्रदक्षिणा पथ भी है। गर्भगृह के सामने स्तंभ युक्त मंडप है। मंदिर पर चढ़ने के लिए चबूतरे में चारों ओर सोपान बनाए गए हैं। मंदिर की छत सपाट है। गर्भगृह की दीवारों को अलंकरणों से सुसज्जित किया गया है। जनरल कनिंघम के अनुसार यह देवी पार्वती का मंदिर है। ठीक है, और इस मंदिर के बाहर प्रांगण में विषपायी शिव की चतुर्मुखी प्रतिमा है, जिसमें शिव के खुले हुए मुख के भाव विष की कड़वाहट को प्रदर्शित करते हैं। यह मंदिर गुप्तकालीन वास्तुकला का सर्वोत्तम उदाहरण प्रस्तुत करता है। तो यह था नचना कुठार का पार्वती मंदिर। ठीक है, और अब पढ़ते हैं अपन भूमरा का शिव मंदिर। मध्य प्रदेश के सतना जिले में भूमरा नामक स्थान से पाषाण निर्मित एक गर्भगृह प्राप्त हुआ। इसके प्रवेश द्वार पर गंगा यमुना की आकृतियां बनी हुई हैं। इसके द्वार की चौखट भी अलंकरणों से सजाई गई है। मंदिर की छत चपटी है। गर्भगृह के भीतर एक मुखी शिवलिंग स्थापित किया गया है। उसके सामने स्तंभ युक्त मंडप तथा चारों ओर प्रदक्षिणा पथ मिल, मिलता है। शिव मंदिर की विशेषताएं देखिएगा। इस मंदिर का अब केवल गर्भगृह विद्यमान है। इस गर्भगृह के चारों ओर का चबूतरा प्रदक्षिणा पथ का अवशेष है। गुप्तकालीन मंदिरों के प्राय सभी लक्षण इसमें हैं। द्वार स्तंभ के दाएं बाएं गंगा और यमुना की मूर्तियां अंकित हैं। मंदिर में एक मुखी शिवलिंग की मूर्ति स्थापित है। इसके गर्भगृह का प्रवेश द्वार और मंडप प्रारंभिक गुप्त मंदिरों की अपेक्षा अधिक अलंकृत है। शिव मंदिर के अलावा भूमरा से विष्णु मंदिर भी प्राप्त हुआ है। उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में के डी वाजपेयी ने एक विष्णु मंदिर तथा मूर्ति की खोज की थी। यहाँ गर्भगृह का अलंकृत द्वार मिला है। द्वार स्तंभों तथा सिरदल पर पूर्ण घट, पत्रावली, नगर प्रमुख, व्याघ्रमुख आदि अलंकरण मिलते हैं। वाराह अवतार, नवग्रह आदि भी द्वार पर अंकित हैं। विष्णु की प्रतिमा मंदिर के पास से ही मिली है। इसके अलावा सतना में खोह, ऊंचेहरा, नागौद तथा जबलपुर में मढ़ी नामक स्थानों से भी गुप्तकालीन मंदिरों के अवशेष प्राप्त होते हैं। देवगढ़ का दशावतार मंदिर उत्तर प्रदेश के ललितपुर, जो प्राचीन झांसी था, जिले में देवगढ़ नामक स्थान से यह मंदिर प्राप्त हुआ है। गुप्तकाल के सभी मंदिरों में देवगढ़ का दशावतार मंदिर सर्वाधिक सुंदर है, जिसमें गुप्त मंदिरों की सभी विशेषताएं प्राप्त हो जाती हैं। इसका ऊपरी भाग नष्ट हो चुका है। मंदिर का निर्माण एक ऊंचे एवं चौड़े चबूतरे पर किया गया है। मंदिर के गर्भगृह का प्रवेश द्वार आकर्षक तथा कलापूर्ण है। उसे द्वारपालों, नदी देवताओं आदि की मूर्तियों से सजाया गया है। मंदिरों की दीवारों पर शेष सैया पर शयन करते हुए भगवान विष्णु, नरनारायण, गजेंद्र मोक्ष आदि के सुंदर दृश्य उत्कीर्ण हैं। रामायण तथा महाभारत के कई मनोहारी दृश्यों का अंकन भी इसमें प्राप्त होता है। गर्भगृह के ऊपर पिरामिड नुमा ऊंचा तिहरा शिखर मिलता है। इसके चारों दिशाओं में चैत्यकार कीर्ति मुख जो गवाक्ष तथा इसके ऊपर बीच में खरबूजिया आकार का विशाल आमलक बना था। इस प्रकार के एक से अधिक मंजिल वाले प्रसाद को बहुभूमिक कहा जाता था। सबसे ऊपरी मंजिल को अग्रभूमि कहते थे, जिसके ऊपर पाषाण आमलक तथा एक कलश स्थापित रहता था। इस प्रकार जहां अन्य मंदिरों की छतें सपाट हैं, वहां यह मंदिर शिखर मंदिर का पहला उदाहरण है। ठीक है, तो शिखर मंदिर का पहला उदाहरण है देवगढ़ का दशावतार मंदिर, जो गुप्तकालीन था। ठीक है, इसे गुप्तकाल के उत्कृष्ट वास्तु का नमूना माना जा सकता है। इसके अनेक तत्वों को बाद के मंदिरों में ग्रहण किया गया है। पर्सी ब्राउन के शब्दों में संपूर्ण भवन अपने अंगों की सटीक नियोजन की दृष्टि से, जो सभी व्यवहारिक रूप से उपयोगी होते हुए भी उच्चतम कलात्मक भावना से परिपूर्ण थे, निसंदेह असाधारण उत्कृष्टता का था। ठीक है, देवगढ़ के गुप्त मंदिर के समान तक्षण क्षमता की परिपक्वता एवं परिष्कार से युक्त उच्च स्तरीय कारीगरी बहुत कम स्मारक प्रदर्शित कर सकते हैं। अब देखिएगा भीतरगांव का मंदिर। तो भीतरगांव का उत्तर प्रदेश के कानपुर जिले में स्थित मंदिर है। इस मंदिर का निर्माण ईंटों से किया गया है। मंदिर एक वर्गाकार चबूतरे पर बनाया गया है। इसका गर्भगृह वर्गाकार है। गर्भगृह के सामने मंडप है। देवगढ़ के मंदिर दशावतार के समान भीतरगांव का मंदिर भी शिखर युक्त है, जिसका शिखर लगभग सत्तर फुट ऊंचा था। शिखर में चैत्यकार मेहराब बनाए गए हैं। बाहरी दीवारों में बने ताखों में हिंदू देवी देवताओं जैसे गणेश आदि वराह दुर्गा नदी दुर्गा नदी देव देवता आदि की मृण मूर्तियां रखी गई हैं। साथ ही साथ दीवारों को रामायण, महाभारत एवं पुराणों के विविध आख्यानों से सजाया गया है। संपूर्ण रचना भव्य एवं आकर्षक है। भारत में प्राप्त डोट पत्थर मेहराब का प्राचीनतम उदाहरण होने के साथ ही साथ भीतरगांव का मंदिर ईंट निर्मित भवन का भी सबसे प्राचीन उदाहरण प्रस्तुत करता है। तो देखिएगा यहाँ पे क्वेश्चन बन रहा है कि भाई सबसे पहला ईंटों से निर्मित भवन कौन सा है? वो है आपका भीतर गांव का मंदिर, ठीक है। और सबसे पहला शिखर युक्त मंदिर कौन सा है? दशावतार का मंदिर, ठीक है। मध्य प्रदेश के रायपुर जिले के सिरपुर नामक स्थान से ईंटों द्वारा निर्मित एक अन्य मंदिर प्राप्त होता है, जिसका मात्र गर्भगृह अवशिष्ट है। इसे लक्ष्मण मंदिर कहा जाता है तथा इसका वास्तु भीतर गांव मंदिर के ही समान है। प्रवेश द्वार पर डाट तथा चौखट के ऊपर गुप्तकालीन अलंकरण उत्कीर्ण मिलते हैं। इसी मंदिर के समीप से ईंटों के बने दो और मंदिरों राम और जानकी मंदिर के अवशेष भी प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो ये चैप्टर बहुत ही इम्पोर्टेंट है, एग्जाम की दृष्टि से कई बार पूछ लेते हैं, तो आप वीडियो को अच्छे से ध्यान से देखिएगा और कोई गलती हो तो हमें सुधारने के लिए भी आप बोल सकते हैं और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा और आपके एग्ज़ाम में कितन कितना इम्पोर्टेंट है। तो इस प्रकार से हम आपको आगे और भी वीडियो दिखाएंगे, तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।